प्रधान मंतिर जी ने कहा है मुझे हैरत है इस तरह का बयान होते रहें लग रहा है कि वंगाल का चुनाओं हारने के बाद भी काला जादू शब्द जो है उनके दिमाग से निकल नहीं गाए और कल बिहार में जो खेला हुआ है उसके बाद मुझे रग रहा है कि प्रधान मंतिर जी खुद इस तरह की बात बोलने लगे है तो मुझे प्रसन्नता है मैं प्रसन्नता शब्द इस्तेमाल कर रहा हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी का पांच अगस्त का जो प्रधर्शन था महगाई के खिलाप वो अभी भी भारती जन्ता पार्टी को परिशान कर रहा है उस प्रधर्शन की धार कम करने के लिए मानने गिरी मंत्री जी को बोलना पड़ा उत्तर प्रदेश के माननी है मुख्य मंत्री जी को बोलना पड़ा कई इधर उदर की बाते करनी पड़ी और अंततो गत्व आज प्रधान मंत्री जी ने बोला तो इससे पता चलता है कि जो जनता का आक्रोष सड़क पर था उसकी वज़ाए से भार्जनता पार्टी की नेताओं के आगे अंधेरा है इसमें कोई दोरा नहीं इसलिए उन्हें सब कुछ अभी काला काला ही दिखाई पड़ रहा है उन्हें अगर ये लगता है कि काला कपड़ा पहल लेना काला जादू करना है तो मैं कुम्म में असनान करती हुई उनकी के तस्वीर है जिसमें उन्हें काले बस्त्र पहन रखे हैं भरजंता पार्टी के कई नेताओं ने काले बस्तर पहन रखे हैं तो ये तो शब्दों से खेलने की एक नाकाम कोशिश है इसमें कोई तो रहनी कि देश को एक अजीब से अंधेरे में ढखेल दिया है उनोंने महंगाई का अंधेरा चारो तरफ है नफरत का अंधेरा है आपस में समाज लड़ रहे हैं उसका अंधेरा है तो अंधेरा काले पन का प्रतीक होता है उसको तो वो खुद लाए है देश में ऐसे में अगर कांग्रेस पार्टी ने काले बस्तर पहन करके और बिरोध के स्वरूप देश को एक संदेशा दिया कि हम महंगाई का बिरोध कर रह उस मिथक से अपने आपको नीचे लाएं और जनता के लिए कुछ काम करें ताके लोगों के पेट में रोटी जा सके लोगों को आटा चावल दूद दही नसीम हो सके वरना जिस गती से कीमतें भाग रही हैं पेट्रोल डीजल से लेकर के गैस तक की स्कूल के पैंसिल तक की मुखर लगाने के लिए धन्वाइ